नमस्कार साथियों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का Agriculture & GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं RPSC Assistant Agriculture Officer की सैलरी के बारे में कि आपको जॉब मिलने के बाद सैलरी क्या मिलेगी। इसके अलावा सैलरी के साथ साथ आपको टोटल जो है ग्रॉस सैलरी क्या मिलती है, नेट सैलरी क्या मिलती है, अलाउंसेस क्या क्या मिलते हैं, कितनी कटौती होती है आपकी सैलरी से, इन हैंड सैलरी आपको क्या मिलेगी, इसके अलावा इसका वर्क प्रोफाइल क्या होता है और प्रमोशन कैसे होता है, जानेंगे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, इसमें मैं आप सभी से RPSC AAO की सैलरी स्लिप डिस्कस करूंगा। जिसकी सैलरी स्लिप है उसने अपनी सैलरी स्लिप को यहाँ पे शो करने से मना किया था, तो मैंने सैलरी स्लिप की जो इन्फॉर्मेशन है उसको कंपाइल कर लिया है एक टेबल के फॉर्मेट में, वो आपको यहाँ पे मैं बताऊंगा। तो जो ऑफिशियल सैलरी स्लिप है वो मैं डिस्कस नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि जिसने हमें भेजी थी ये सैलरी स्लिप उसने मना कर दिया था कि सर इसको डिस्कस ना करिए, आप इसका टेबल फॉर्मेट में बना लीजिए और उस टेबल के फॉर्मेट में आप उसको डिस्कस कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कि आपका RPSC Assistant Agriculture Officer की जॉब मिलने के बाद आपको सैलरी क्या मिलेगी। उसके पहले आप सभी से इस एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारा Agriculture & GK ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। हमारे ऐप पे आपको असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में कंप्लीट बैच मिल जाएगा बहुत ही कम फीस पर। अभी मैं आपको लास्ट में अपने बैच के बारे में भी बताऊंगा। पहले बात कर लेते हैं आपका कि जो असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर होता है इसको सैलरी क्या मिलती है उसके बारे में। तो जो आपका असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर होता है, आपने नोटिफिकेशन में देखा होगा, लिखा था यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन में कि जो आपका पे मैट्रिक्स लेवल 11 है इसके अकॉर्डिंग सैलरी मिलेगी। और जो राजस्थान होता है, राजस्थान में आपका जो लेवल 11 रहता है पे मैट्रिक्स का, इसमें ग्रेड पे रहता है बयालीस सौ रुपये। आरपीएससी का जो ग्रेड पे रहता है लेवल 11 में वो रहता है बयालीस सौ रुपये। तो बयालीस सौ रुपये आपका ग्रेड पे रहेगा। जो बेसिक सैलरी होती है डबल एओ की वो कितनी होती है, सैंतीस हजार आठ सौ रुपये के अराउंड। इसके अलावा आपको डियरनेस अलाउंसेस मिलते हैं, जिसको आप महंगाई भत्ता के नाम से जानते होंगे। ये आपका कुल जो बेसिक पे होता है इसका अड़तीस परसेंट के आसपास मिलता है, तो ये बनता है आपका चौदह हजार तीन सौ चौंसठ रुपये के अराउंड। फिर आपका आता है हाउस रेंट अलाउंसेस, ये आपका बेसिक पे का मिलता है ट्वेंटी परसेंट, तो ये आपका बनता है लगभग सात हजार पाँच सौ साठ रुपये के आसपास।
नेक्स्ट आपका आता है ट्रैवल अलाउंसेस। जो आपका ट्रैवल अलाउंसेस होता है ये अप्रॉक्स मिलता है आपको उन्नीस सौ पचास रुपये के अराउंड। तो टोटल जो ग्रॉस सैलरी आपको मिलेगी वो आपकी लगभग इकसठ हज़ार छः सौ चौहत्तर रुपये के आसपास आपको मिलने वाली है। ये आपका ग्रॉस सैलरी हो गई। अगर बात की जाए टोटल जो कटौतियाँ होती हैं उनके बारे में, तो कुल जो कटौतियाँ होती हैं सभी को मिला करके आपका लगभग छः हज़ार दो सौ रुपये के आसपास कटौतियाँ यहाँ पे होती हैं। तो जो आपको इन हैंड सैलरी मिलती है वो आपका पचपन हज़ार सात सौ चौहत्तर रुपये के आसपास मिलती है। पचपन हज़ार सात सौ चौहत्तर रुपये के आसपास आपको इन हैंड सैलरी मिलेगी। और जो आपका ट्रैवल अलाउंसेस है या आपका एच आर ए है, ये आपके लोकेशन वाइज वेरी करते हैं। जहाँ पे आपकी पोस्टिंग होगी वो एरिया कैसा है उसके अकॉर्डिंग ये आपका वेरी करता है। तो इसमें कुछ बढ़ोतरी भी हो सकती है, लेकिन ऑन एन एवरेज आपका उन्नीस सौ पचास रुपये के आसपास ही आपको टीए मिलता है। ये आपका वेरी करता है। फिर हम बात कर लेते हैं आपका जो है जब आपका प्रमोशन वगैरह होगा तो सैलरी में क्या क्या इंक्रीमेंट होगा। अगर बात की जाए एंट्री लेवल पे जब आपकी जॉब मिलेगी आपको, तब जो है आपको सैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये सैलरी मिलेगी, जो कि आपका लेवल इलेवन के अकॉर्डिंग रहेगा। जब आप पाँच साल जॉब कर लेंगे, पाँच से दस साल, तो सैलरी आपकी जो है वो साठ हज़ार से पचासी हज़ार रुपये तक पहुंच जाएगी। ये आपका बेसिक पे है। बेसिक पे के अलावा जो आपका डियरनेस अलाउंसेस हो गया, एच आर ए हो गया, आपका टी ए हो गया, ये और भी कई सारे बेनिफिट्स होते हैं जो आपको एडिशनली मिलते हैं। तो ये बेसिक पे है। इस बेसिक पे पर आपका जो है डी ए, एच आर ए और टी ए वगैरह भी इंक्लूड होगा। तो सैलरी आपकी काफ़ी बढ़ जाएगी फाइव टू टेन ईयर के बाद जॉब करने के। मिड लेवल, फिर आपका आता है सीनियर लेवल, यानी कि जब आप 10 साल से ज़्यादा जॉब कर लेंगे तो आपको लगभग जो है एक लाख से एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये के आसपास बेसिक पे मिलेगा, बेसिक सैलरी मिलेगी। और बेसिक सैलरी पे आपका जो है जो डीए वगैरह होता है, एचआरए वगैरह होता है और टीए वगैरह होता है, ये भी जो है ऐड होता है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलने वाली है। जैसे जैसे आपका प्रमोशन होता जाएगा, आपका वर्क का जो एक्सपीरियंस है वो बढ़ता जाएगा, आपकी सैलरी भी बढ़ती जाएगी। तो ये आपका सैलरी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो गई। अगर बात की जाए कि क्या क्या अलाउंसेस मिलते हैं यहाँ पे आपको, तो पहला यहाँ पे रहता है आपका डियरनेस अलाउंसेस, जिसको आप महंगाई भत्ता के नाम से जानते होंगे। ये आपका जो है अड़तीस परसेंट के आसपास मिलता है राजस्थान में। हाउस रेंट अलाउंसेस जो रहते हैं ये आपका दस से तीस परसेंट तक रहता है, लोकेशन वाइज वेरी करता है।
अगर मान लो आपकी पोस्टिंग किसी बड़े शहर में हुई है तो आपका जो है थर्टी परसेंट तक मिलेगा आपको, और जो आपके ग्रामीण एरिया है वहाँ पे आपका टेन परसेंट से स्टार्ट होता है। फिर आपका आता है ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस, या इसको आप बोल सकते हैं ट्रैवल अलाउंसेस। ये आपका वेरी करता है कितना आपने जो है ट्रांसपोर्ट को यूज किया है, तो ये उसके अकॉर्डिंग वेरी करता है, और ये पोस्ट वाइज भी, लोकेशन वाइज भी वेरी करता है। फिर आपका आता है लीव ट्रैवल कंसेशन एलटीसी, ये भी आपको मिलता है। मेडिकल अलाउंसेस भी आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो ये कुछ आपके अलाउंसेस हैं जो आपको असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर बनने के बाद मिलेंगे। जो आपका मेडिकल अलाउंसेस होता है ये भी वेरी करता है। तो ये आपका जो अदर बेनिफिट है बेसिक सैलरी के अलावा, उसके बारे में इंफॉर्मेशन हो गई, यानी कि आपको ये सारे बेनिफिट भी मिलेंगे जॉब मिलने के बाद। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं कि जो है आप जब बन जाएंगे असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर तो आपको वर्क क्या करना रहेगा, यानी कि आपका जॉब प्रोफाइल क्या होता है, क्या वर्क करना रहता है आपको असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर बनने के बाद। अगर बात की जाए वर्क की तो पहला क्या रहता है, आप जो है फार्मर्स को एडवाइस देते हैं, फार्मर को कैसे कल्टीवेशन करनी है, या अगर फार्म फार्मर जो होता है वो आपके पास किसी भी प्रकार की सलाह के लिए आता है तो उसको आप सलाह देते हैं, गाइडेंस देते हैं। इसके अलावा जो गवर्नमेंट की स्कीम होती है, चाहे वो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, स्टेट गवर्नमेंट की हो, उनको आप इम्प्लीमेंट करते हैं। इसके अलावा आप क्या करते हैं, इम्प्लीमेंट करने के साथ साथ में आप जो है ट्रेनिंग प्रोग्राम जो होते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम को भी देखते हैं, यानी कि आपका जो ट्रेनिंग होती है यहाँ पे गवर्नमेंट की, उस ट्रेनिंग को भी आप देखते हैं। गवर्नमेंट के जो जितने भी आपके ट्रेनिंग प्रोग्राम होते हैं उनका आप ध्यान रखते हैं और ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं फार्मर्स को। साथ साथ में आप जो है फार्मर को प्रॉपर गाइडेंस देते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, पूरा गाइडेंस देते हैं। इसके अलावा जो एग्रीकल्चर की इंफॉर्मेशन होती है, कोई भी जानकारी हुई, कोई भी स्कीम हुई, उसको आप फार्मर्स तक पहुंचाते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका, जो क्रॉप होती है किसानों की, यानी कि जो खेती करते हैं किसान, उसकी जो हेल्थ वगैरह है और जो उसका उसकी देखभाल करते हैं आप, उसकी मॉनिटरिंग करते हैं। इसके अलावा जो आपसे लोअर पोस्ट का एम्प्लॉय होता है, जैसे आपका सीनियर एग्रीकल्चर सुपरवाइजर हुआ या आपका एग्रीकल्चर सुपरवाइजर हुआ, इनको आप प्रॉपर गाइड करते हैं, इनको आप जो है वर्क देते हैं कि आपको ये वर्क करना है, इनको आप टास्क देते हैं और ये आपके नीचे वर्क करते हैं। इसके अलावा आप क्या करते हैं, फील्ड टेस्ट भी कंडक्ट करवाते हैं। साथ साथ में आप जो एग्रीकल्चर का डाटा होता है उसको कलेक्ट करते हैं। तो ये सारे वर्क आपको करने रहते हैं असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर बनने के बाद।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे आपका देख लेते हैं कि प्रमोशन इसमें कैसे होता है। प्रमोशन की अगर बात की जाए तो असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर जो आपका होता है, इसका प्रमोशन बेसिकली कुछ इस टाइप से होता है। सबसे जो नीचे पोस्ट होती है वो आपकी होती है एग्रीकल्चर सुपरवाइजर की। इसकी वैकेंसी अभी आने वाली है। एग्रीकल्चर सुपरवाइजर से प्रमोट होकर के आप बन जाते हैं सीनियर एग्रीकल्चर सुपरवाइजर। फिर जब आपका प्रमोशन होता है तो आप बन जाते हैं असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर। यहाँ से आपका प्रमोशन जब होगा तो आप बन जाएंगे एग्रीकल्चर ऑफिसर। एग्रीकल्चर ऑफिसर से जब आपका प्रमोशन होगा तो आप बन जाएंगे असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर। फिर आपका जब प्रमोशन होगा तो आप बन जाएंगे डिप्टी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर। फिर जब आपका प्रमोशन होगा इसके बाद तो आप बन जाएंगे ज्वाइंट डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर। फिर आपका जब प्रमोशन होगा तो आप बन जाएंगे एडिशनल डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर। तो ये आपका प्रमोशन की हिरर्ची होती है असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर में। अगर वैकेंसियाँ खाली रहती हैं और आपका वर्क एक्सपीरियंस और आपका जो वर्क का रिकॉर्ड होता है वो अगर अच्छा होता है तो आपका प्रमोशन होता रहता है। और सबसे जो बड़ी पोस्ट होती है वो होती है एडिशनल डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर की, वहाँ तक भी आप पहुँच सकते हैं। तो ये आपका प्रमोशन और ग्रोथ को लेकर के इंफॉर्मेशन हो गई। बाकी लास्ट में आप सभी के लिए एक इन्फॉर्मेशन अपने कोर्स को लेकर के है। अगर आप सभी लोग RPSC AAO exam की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप सभी के सिलेक्शन के लिए ये कंप्लीट बैच लॉन्च किया गया है। इसकी फीस केवल पड़ेगी आपको तेरह सौ रुपये। काफ़ी अफोर्डेबल फीस में आपको ये कोर्स दिया जा रहा है और ये कोर्स हमारा हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। अगर आप हिंदी मीडियम के छात्र हैं तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। हिंदी मीडियम में आपको सारी क्लासेस, सारा नोट्स इसमें मिल जाएगा। अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो भी आपको इसमें सारी क्लासेस, सारा नोट्स मिल जाएगा। नोट्स जो आपका रहेगा, क्लासेस रहेंगी दोनों आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेंगी। व्हाट्सएप डिस्कशन ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा, प्रीवियस ईयर पेपर्स मिलेंगे, कंप्लीट नोट्स रहेगा और क्लासेस जो हमारी होंगी वो लाइव भी होंगी, रिकॉर्डेड भी होंगी। मॉक टेस्ट भी आपको इसमें मिलेंगे। तो इस बैच को आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करके बाई कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट agriculture GK dot in पर जाइए। मैं आपको कोर्स को बाई करने की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं और वहाँ से इस कोर्स को बाई कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी सवाल होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। इसके अलावा डेमो क्लासेस आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं। और मेरा आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि इसकी फ़ीस हमने काफ़ी कम रखी है, तो इस बैच को आप इनरोल करें, अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। मेरा आप सभी से वादा है कि इसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग वो सब कुछ मिलेगा जिससे आपका सिलेक्शन हो और आप एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छा स्कोर करके आ सकें। तो इस बैच को आप ज्वाइन करिएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए, जिससे आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। इसके अलावा राजस्थान में और ऑल इंडिया लेवल पर एग्रीकल्चर जॉब की अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।